नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए जिन प्रश्नों की हम बात करेंगे उनको पहले देख लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्राचीन यानी कि आदिम पृथ्वी के वायुमंडल से अनुपस्थित थी। ठीक है, हमें ये बताना है कि कौन सी ऐसी गैस है जो कि पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे पहले नहीं थी। Option A methane, option B ammonia, option C oxygen और ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑक्सीजन, यानी सबसे पहले जो प्राचीन हमारी पृथ्वी थी उसमें ऑक्सीजन गैस उपस्थित नहीं थी। आगे बात करें कि प्राचीन समय में पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस नगण्य या अनुपस्थित थी, जबकि मीथेन यानी कि C H four, ammonia N H three, carbon dioxide C O two आदि गैसें उपस्थित थीं। आगे बढ़ते हैं कि वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम हुआ है लगभग। ऑप्शन ए बीस हजार वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी दो लाख वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी बीस लाख वर्ष पूर्व या ऑप्शन डी दो अरब वर्ष पूर्व। तो इसका जो सही आंसर है वह है दो अरब वर्ष पूर्व। ठीक है, यानी पृथ्वी पर जो जीव का उद्गम हुआ है वह दो अरब वर्ष पूर्व हुआ है। आगे बढ़ते हैं कि वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर कोशिकीय जीव के रूप में जीव का उद्गम लगभग दो अरब वर्ष पूर्व हुआ है। प्रारंभ में जीव साधारण तथा एककोशीय थे, फिर बाद में बहुकोशीय जीवों का विकास हुआ जो कि यूकैरियोटिक कोशिका वाले रहते हैं। ज्ञातव्य है कि जीवाणु तथा नीले हरित शैवाल साधारण किस्म के प्रोकैरियोटिक कोशिका वाले होते हैं। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? ऑप्शन ए नील हरित शैवाल, ऑप्शन बी कवक, ऑप्शन सी अमीबा और ऑप्शन डी यूग्लीना। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए नील हरित शैवाल, यानी पृथ्वी पर सबसे पुराना जो जीव है वो है नील हरित शैवाल। आगे बढ़ते हैं कि पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव नील हरित शैवाल है। ये ऐसे प्रथम जीव हैं जिन्होंने सूर्य के प्रकाश एवं जल के प्रयोग से भोजन का निर्माण करना प्रारंभ किया। इस प्रक्रिया से उत्पन्न हुई ऑक्सीजन गैस वायुमंडल में फैलने लगी, जो अन्य जीवों के विकास में सहायक हुई।
आगे बढ़ते हैं कि डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद निम्न में से किस पर आधारित है? ठीक है, प्राकृतिक वर्णवाद। Option A over production, option B struggle for existence and variance, option C survival of the fittest, option D उपर्युक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वह है उपर्युक्त सभी, यानी जो प्राकृतिक वर्णवाद है यह over production, struggle for existence and variance और सर्वाइवल ऑफ the fittest, इन सब पर आधारित है। आगे बढ़ते हैं कि जो चार्ल्स डार्विन थे इंग्लैंड के जैव विकासविद थे, इन्होंने डार्विनवाद प्रस्तुत किया। डार्विनवाद को प्राकृतिक वर्णवाद भी कहते हैं। डार्विनवाद की विस्तृत व्याख्या इनकी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति में छपी है। आगे बढ़ते हैं कि पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? ठीक है, पुस्तक का नाम है दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, यह किसने लिखी है? Option A Linnaeus, option B Lamarck, option C Mendel और ऑप्शन डी डार्विन। तो इसका जो सही आंसर है वह है डार्विन, यानी दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज जो पुस्तक है यह लिखी है डार्विन ने। आगे बढ़ते हैं कि दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक डार्विन द्वारा लिखी गई है। चार्ल्स डार्विन इंग्लैंड के जैव विकासविद थे। इनके द्वारा प्रस्तुत विकासवाद को डार्विनवाद या प्राकृतिक वर्णवाद कहते हैं। आगे बढ़ते हैं कि जैव विकास यानी इवोल्यूशन को सर्वप्रथम किसने समझाया? Option A Newton, option B Einstein, option C Charles Darwin या ऑप्शन डी लेमार्क। तो इसका जो सही आंसर है वह है लेमार्क, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही है। यानी जैव विकास को सबसे पहले लेमार्क ने समझाया था। ठीक है, तो जैव विकास परिकल्पना पर पहला तर्कसंगत सिद्धांत फ्रांसीसी जीव वैज्ञानिक जीन बेप्टिस्टे डी लेमार्क ने प्रस्तुत किया, जो 1809 ईस्वी में उनकी पुस्तक फिलोसफी जूलॉजिक में छपा। इसे लेमार्क का सिद्धांत या उपार्जित लक्षणों की वंशागति का सिद्धांत भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं कि विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ठीक है, विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन ऑप्शन ए हक्सले ने, ऑप्शन बी डार्विन ने, ऑप्शन सी लेमार्क ने और option D Hugo de Vries ने। तो इसका जो सही आंसर है वो है ह्यूगो डी ब्रीज ने, यानी उत्परिवर्तन का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था ह्यूगो डी ब्रीज ने।
तो जो विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत को हॉलैंड के जो पादप शास्त्री थे ह्यूगो डी ब्रीज ने दिया था। इनके अनुसार नई जाति की उत्पत्ति अचानक एक ही बार में होने वाली स्पष्ट तथा स्थायी बड़ी विभिन्नताओं के कारण होती है। जाति का पहला सदस्य जिसमें उत्परिवर्तित लक्षण दिखाई देता है उत्परिवर्ती कहलाता है। आगे बढ़ते हैं कि जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने का स्पष्ट किया जाता है। ठीक है, सांपों में जो अंग हैं वो लोप होने का स्पष्ट किसमें किया जाता है? ऑप्शन ए अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से, ऑप्शन बी बिलों में रहने के प्रति अनुकूलन से, ऑप्शन सी प्राकृतिक चयन से, ऑप्शन डी उपार्जित लक्षणों की वंशागति से। तो इसका जो सही आंसर है वह है अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से। आगे बढ़ते हैं कि जो फ्रांसीसी जैव वैज्ञानिक थे लेमार्क, इनके अनुसार परिवर्तन शरीर के उपयोग तथा अनुपयोग के कारण होता है। बदलते वातावरण में जीवधारियों, जीवधारी जो है नई आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु अपने कुछ अंगों का अधिक प्रयोग करते हैं जबकि कुछ अंगों का कम, जिसके कारण अधिक प्रयोग किए जाने वाले अंग सुदृढ़ एवं सुविकसित हो जाते हैं तथा वे अंग जिनके प्रयोग कम होता है वो निष्क्रिय तथा धीरे-धीरे करके लुप्त हो जाते हैं, जिसका उदाहरण है हमारे शरीर के अवशेषी अंग। ठीक है, लेमार्क ने अंगों के अनुप्रयोग के उदाहरण के रूप में सर्पों में पैरों के अभाव को बताया। ठीक है, उन्होंने कहा कि जो जिस अंगों का हम प्रयोग ज़्यादा करते हैं वो क्या हो जाते हैं, सुदृढ़ हो जाते हैं और सुविकसित हो जाते हैं, लेकिन जिन अंगों का प्रयोग हम नहीं करते हैं वो धीरे-धीरे लुप्त हो जाते हैं। ठीक है, तो जिसका उदाहरण हमारे शरीर के अवशेषी अंगों को दिया गया है। आगे बढ़ते हैं कि जो मैमथ है, मैमथ किस जानवर का पूर्वज है। ठीक है, मैमथ हमें बताना है कि मैमथ किस जानवर का पूर्वज है। ऑप्शन ए कुत्ते का, ऑप्शन बी घोड़े का, ऑप्शन सी ऊंट का और ऑप्शन डी हाथी का। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी हाथी का, यानी मैमथ जो है वह हाथी का पूर्वज है। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।